हेलो दोस्तों आज बनाएंगे एक कड़ी जो बहुत ही जाधा स्वातिस्ट बनेगी और इसे बनाना बहुत असान है और इसे घर के रखे मसालों से इस एक कड़ी को बनाकर तयार करेंगे दो कुरू है इसे बनाना तो दखी एक कड़ी बनाने के लिए यहां पर हमने दो प्याज लिए थे तो हमने डेर प्याज को बारी कट किये थे और आधी प्याज को हमने लंबे में कट किये हैं दो टमाइटर और 6-7 हरी मिर्च लिए हरी मिर्च थोड़ा हमारा तीखा कम है और यहाँ पर कुछ धनिया की पत्ते लिए हैं सभी को डाल देंगे और 8-10 काली मिर्च इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे तो देखिए आप टमाइटर का जो है पेस्ट बना लिए हैं अब हम ग अच्छे से भूनेंगे, गोल्डन होने तक यहांपर प्याज का जो कलर है चेंच हो गया है अब यहीं पर जिन्जर ब सब्रहिवाए तो देखिए यहांपर 2 चंबत जिंजर कारली कॉला पेस्ट डालेंगे और इसे भी हम 2 मिरट तक हम भूनेंगे मेढ़ा तो देखिए आ तो देखिए मसाले हमारा भून रहा है तब तक हम एक पैन लेंगे और इसमें एक चमच तील डालेंगे तील को थोड़ा से फैला लेते हैं और यहां पर जो हमने आधी लंबाई में प्याज को कट करके रखे थे इस तरह से स्प्रेट कर देते हैं पूरे ही पैन में और अपन भूनाओ अजीरा का पाउडर थोड़ा सा नमक डालेंगे देखिए थोड़ा सा नमक एड़ कर देंगे अगर इस तरह से आप एक कड़ी बनाते हैं तो आपको बहुत पसंद आएगी एक बार जरू ट्राइ किजिएगा तो देखिए इस तरह से दो मिनिट फ्राई करेंगे एक तरफ और एक श्पून के सायते से इसे पलट देंगे तो इसे अलट पलट के अच्छे से क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेते हैं तो देखिए एक फ्राई हो रही है तब तक यहां मसाले चेक करते हैं तो देखिए हमारा प्याज टमाइडर वाला जो मसाले थे बहुत ह सुखी जुसी सूखी सुकत हट पानी आड़ कर देंगे और इसमें थोड़ा से उबाल आएगा उसके बाद से अपने सारा एक जो है इस तरह से करके डाल देंगे देखिए आप यहाँ प्याज डाले थे कितना अच्छा यह गोल्डन फ्राई हुआ है अगर इस तरह से आप प्याज डालेंगे तो आपको खाने में बहुत ज्यादा टेस्टी लगेगी तो इस तरह से सारे एक को डाल देंगे थोड़ा सा हलके हाथों से इस तरह से पल्टे स जो हमारी एक कडी है बहुत ही अच्छे से उपल गई है और इसकी जो ग्रेवी की ठीकने से बहुत ही बढ़िया तो बस इसे थोड़ा साल के आथो से इसे मिक्स करते हैं आप इसके बास से थोड़ा धनिया पत्ता डाल देते हैं और गैस को कर देते हैं बन्त तो बहुत ही सिंपल है ना हमारी एक घड़ी की रेस्पी तो आप भी जरूर ट्राइ किज़ियेगा अगर आपको हमारी रेस्पी पसंद आई होगी तो प्लीज एक लाइक कमेंट चैय किज़िये गा और चैनल पर पहले पर होंगे तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब ही कर लीजिएगा